Welcome students, हमारे kkouts Educate के YouTube Channel में आपका स्वागत है। जैसा कि आप सबको पता है कि फिफ्थ मई को हमारा NEET 2024 का एग्ज़ाम होना है, तो आपको उस टाइम पे क्या चीज़ें ध्यान रखनी चाहिए और क्या चीज़ें नहीं करनी चाहिए या अवॉइड करनी चाहिए, उससे रिलेटेड हम कुछ टिप्स आपको देने वाले हैं। माई सेल्फ अमित कुमार यादव और मैं करीब टेन ईयर से Physics पढ़ा रहा हूँ। तो जैसा कि Physics का पोर्शन हमारे लिए बहुत क्रूशल होता है, खासकर नीट के एग्जाम में, तो आप Physics में एक मैक्सिमम स्कोर ला सके ताकि आपका कॉन्फिडेंस बरकरार रहे। अगर आप रिपीट करना चाहें रिपीट करें, और अगर आपकी प्रिपरेशन बहुत अच्छी है तो हो सकता है इसी साल आपको सिलेक्शन मिल जाए और आपको मनचाहा कॉलेज मिल जाए। तो अगर मैं बात करूं हमारे सब्जेक्ट में, तो आपको जैसे फॉर एग्जांपल मैं बहुत ब्रीफ में डिस्कशन करने जा रहा हूं, तो इलेक्ट्रोस्टैट्स में अगर बच्चों आपको पढ़ना है तो आपको जैसे फील्ड और फोर्स से रिलेटेड वो कैलकुलेशंस जिसमें सुपरपोजिशन प्रिंसिपल का यूज होता है, जिसमें आपको किसी भी पॉलीगन के कॉर्नर्स पे रखे होंगे चार्जेस, उनकी वजह से किसी पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड की कैलकुलेशन करने को कहेगा या तो किसी पॉइंट पे फोर्स निकालने को कहेगा। और इस टाइप के क्वेश्चंस में बेटा आपको ध्यान रखना है कि आपको आई जे कैप जो फॉर्म होता है एनालिटिकल फॉर्म ऑफ वेक्टर, इसी फॉर्म में वेक्टर्स को लिख के ऐड करना है और सुपरपोजिशन प्रिंसिपल का यूज करते हुए फाइनल आंसर आपको निकाल लेना है। दूसरा एक बहुत फंडामेंटल प्रिंसिपल होता है इसमें चार्ज कंजर्वेशन प्रिंसिपल, जिससे रिलेटेड भी क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर में आए हैं, उस पर भी बेस्ड आप देख के जाना एक दो एग्जाम्पल्स या क्वेश्चंस जो आए हुए हैं प्रीवियस ईयर। इसके बाद हम बात करें तो पोटेंशियल और कैपेसिटेंस। पोटेंशियल में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है पोटेंशियल और पोटेंशियल एनर्जी के रिलेशन वाले क्वेश्चन, जिनमें आपको पोटेंशियल एनर्जी का चेंज निकालना होगा in the form of external agent का वर्क डन कितना हुआ। इसके बाद हम बात करेंगे कैपेसिटेंस में, तो कैपेसिटेंस में बेटा आपको सीरीज पैरेलल तो ध्यान होगा ही, जो कि रेजिस्टेंस का वाइस वर्सा होता है। इसके अलावा आपको ध्यान रखना है कि कैपेसिटर के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड की कैलकुलेशन क्या होती है, कैपेसिटर के अंदर एनर्जी स्टोर्ड क्या होती है, और इन सब की कैलकुलेशंस के साथ आपको चार्ज की कैलकुलेशन करना होगा किसी भी ब्रांच में अगर कैपेसिटर जुड़ा हुआ है तो। तो उससे रिलेटेड आप क्वेश्चंस देख के जाना लास्ट मोमेंट पे। फिर हम बात करते हैं करंट इलेक्ट्रिसिटी की। यहाँ पे चार्ज अब रुका हुआ नहीं है, वो मोशन में आ चुका है। तो अब जब मूविंग चार्ज की हम बात करेंगे बेटा, तो यहाँ पे केवीएल और केसीएल यानी किरचॉफ वोल्टेज लॉ जो कि एक लूप में लगाना होता है, और दूसरा किरचॉफ करंट लॉ जो कि जंक्शन लॉ है, जो कि चार्ज कंजर्वेशन प्रिंसिपल पे बेस्ड है, दूसरा एनर्जी कंजर्वेशन प्रिंसिपल पे बेस्ड है कि लूप में सारे पोटेंशियल्स का सम जीरो होता है, क्योंकि कंजर्वेटिव फील्ड्स, फील्ड्स के बारे में हम यहाँ डिस्कस कर रहे हैं।
नेक्स्ट आपको बेटा magnetic effects of electric current देख के जाना है। इसमें फॉर्मूलाइक तरीके से क्वेश्चंस आएंगे। किसी भी इनफाइनाइट लेंथ के वायर की वजह से किसी पॉइंट पे फील्ड की कैलकुलेशन करना, या कोई सर्कुलर लूप दिया हुआ है उसके सेंटर पे या उसकी एक्सियल लाइन के ऊपर किसी पॉइंट पे फील्ड की कैलकुलेशन करना, इससे रिलेटेड क्वेश्चंस और फॉर्मूले आप देख के जाना। और डायरेक्शन के लिए बेटा एक ही रूल को हमेशा फॉलो करना, ऐसा ना हो कि आप बार बार अलग अलग रूल्स यूज करते हो, इससे क्या कंफ्यूजन क्रिएट होगा और लास्ट मोमेंट पे एग्जाम के प्रेशर में आपसे गलती होने के चांसेस बढ़ जाएंगे। तो उसको अवॉइड करने के लिए किसी भी एक रूल से स्टिक कर जाइए और उसी को फॉलो करते रहिए लास्ट मोमेंट तक। फिर हम बात करते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन की। इस चैप्टर में आप मोशनल ईएमएफ या वो फॉर्मूले जो ईएमएफ को कन्वर्ट करना या किसी ब्रांच में करंट की बारे में पता करना कितनी करंट आएगी मोशन की वजह से, फ्लक्स कट होने की वजह से, इससे रिलेटेड डायरेक्ट फॉर्मूले देख के जाना। पर फिर भी मैं ये कहूंगा जिन्होंने इस चैप्टर को तैयार ना किया हो वो अभी इसको बिल्कुल ना पढ़े, ठीक है। इसके बाद आपका है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स। ये ऐसा है जो लास्ट मोमेंट पे भी आप पढ़ के कर सकते हैं क्वेश्चंस। इसमें बड़े स्टैंडर्ड टाइप के क्वेश्चंस आते हैं, बहुत फिक्स टाइप का पैटर्न होता है कि एक वेव की इक्वेशन से दूसरे वेव की इक्वेशन को कंपेयर करना और उससे रिलेटेड कोई भी पैरामीटर आपको फाइंड करने को बोला जाएगा। तो इन चीजों को आप फॉलो करना। और दूसरी एक चीज बहुत ध्यान रखनी है आपको कि आपकी जो बायोलॉजिकल क्लॉक है जिसको सेट करने में कम से कम टेन डेज लग जाते हैं, उसको इस हिसाब से सेट करना बेटा कि जो टाइमिंग है आपके एग्जाम के पेपर का, उसी टाइम पे आपकी बॉडी की इफिशियंसी सबसे ज्यादा निकल के आनी चाहिए, ताकि आप मैक्सिमम चीजों को रिकॉल कर से रिकॉल कर सके उस टाइम पे और मैक्सिमम आउटपुट आपका निकल सके। इसलिए अपना शेड्यूल इस तरीके से लास्ट मोमेंट पे रखिएगा कि जो टू टू फाइव ट्वेंटी वाला आपका जो टाइमिंग है जिसमें आपको परफॉर्म करना है, जो कि आपका पूरे साल की मेहनत को डिसाइड करने जा रहा है, तो उस टाइमिंग में आपकी बॉडी हमेशा एक्टिव ही रहनी चाहिए। उसके लिए आप इस टाइम पे कोशिश करिए कि आप पेपर को सॉल्व करिए और जो भी चीजें करना। दूसरा, बहुत ज्यादा क्वेश्चंस मत लगाओ लास्ट मोमेंट पे, डिफरेंट वैरायटी के प्रॉब्लम्स जो कि किसी कॉन्सेप्ट पे बेस्ड हो, केवल उनको देख के जाइए। बहुत ज्यादा क्वेश्चंस लगाने से कोई बेनिफिट नहीं होने वाला है आपको यहाँ पे, ठीक है। इतनी ही बातों के साथ मैं अभी कंक्लूड करता हूं। फिर नेक्स्ट वीडियो में हम आपसे मिलते हैं कुछ और नई टिप्स के साथ। तो please do like, share and subscribe. Thank you.